कप 2023 की शुरुआत हो चुकी है। इस वक्त न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच वर्ल्ड कप का पहला मुकाबला खेला जा रहा है। भारतीय टीम अपना पहला मुकाबला 8 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते हुए अपने अभियान की शुरुआत करने वाली है। हालांकि वनडे वर्ल्ड कप में भारत के पहले मुकाबले से पहले अचानक जर्सी बदल दी गई है। अब भारतीय टीम को bhagwa रंग के जर्सी में फैंस देखने वाले हैं। इतना ही नहीं, इस वक्त सोशल मीडिया पर एक तस्वीर भी वायरल हो रही है जिसमें भारतीय टीम ने कप्तान Rohit Sharma team India की नई जर्सी पहने हुए नजर आ रहे हैं। भारतीय टीम आगामी 8 अक्टूबर को वनडे वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मुकाबला करते हुए अपने अभियान की शुरुआत करने वाली है और उस मुकाबले की तैयारी अभी से भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम कर रही है। तो वहीं इसी बीच भारतीय टीम की जर्सी बदल गई है। जी हाँ, वनडे वर्ल्ड कप में भारत के पहले मुकाबले से पहले भारत की प्रैक्टिस जर्सी को बदल दिया गया है। अब team India वर्ल्ड कप में bhagwa रंग की जर्सी पहनकर प्रैक्टिस करते हुए नजर आने वाली है। इसी के साथ इस बार वर्ल्ड कप जीतने के शुभ संकेत भी मिल रहे हैं। दरअसल भारतीय टीम ने साल 2011 वर्ल्ड कप के दौरान भी इसी कलर की जर्सी पहनकर प्रैक्टिस मैच किया था और खिताब भी अपने नाम किया था। इस साल भी अगर यही संयोग बनता है तो वनडे वर्ल्ड कप भारत ही जीतेगा। आपको बता दें कि भारतीय team one day world cup 2023 में अपने अभियान की शुरुआत 5 बार के चैंपियन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ करेगी। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला मैच चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा। ये मैच भारतीय समय के मुताबिक दोपहर 2 बजे से शुरू होगा। भारत समेत सभी टीमें लीग स्टेज में 9 मैच खेलेंगी। दोनों टीमें वनडे वर्ल्ड कप में अभी तक 12 बार भिड़ चुकी हैं, जहां ऑस्ट्रेलिया ने 8 में बाजी मारी है, जबकि 4 मुकाबलों में team India विजयी रही है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अभी तक एक सौ उनचास वनडे इंटरनेशनल मैच खेले गए हैं। भारत ने 56 मुकाबले जीते हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने 86 मैचों में भारत को मात दी है। 10 मैचों का परिणाम नहीं निकल सका। वहीं भारतीय टीम अपने घर में ऑस्ट्रेलिया से 70 वनडे मैच खेल चुकी है, जिसमें से भारत ने 32, वहीं ऑस्ट्रेलिया ने 33 मैच जीते हैं। 5 मैचों का कोई नतीजा नहीं निकल पाया। तो 8 अक्टूबर को भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला मुकाबला भारत खेलेगी। तो इस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि एक भी खबर मिस ना होने पाए।